balaji महाराज आपके ऊपर कृपा करे। आप सभी को जय ShriRam. जो वीडियो है उसमें यह बताना है कि किस प्रकार से जो राक्षस प्रवृत्ति के लोग होते हैं, ठग प्रवृत्ति के लोग होते हैं, वो भी साधु का वेश धारण कर करके इस संसार में जीवन यापन कर रहे हैं। तो मैं कुछ उदाहरण, एक तुलसीदास जी का एक दोहा है, उसमें देखिएगा आपने, उसमें रामचरितमानस में उन्होंने एक दोहा दिया है। वो दोहे में क्या है, लखी सुवेश जग बंचक जेहूं, वेश प्रताप पूजै है तेहूं, उगरे अंत न होय निबाहूं, काल नेमि जिम रावण ना हूं। इसका अर्थ क्या हुआ? इसका एक अर्थ है, देखिए, जिस प्रकार से वेश धारण करके, साधु का वेश धारण करके, साधु सा समान होकर के एक बार जग उसे जरूर पूजता है, उसके नतमस्तक होता है, उसके पूजता है। स्वयं भगवान भी धोखा खा जाते हैं, स्वयं माता जानकी भी धोखा खा सकती है, स्वयं vishnu भगवान भी धोखा खा सकते हैं, स्वयं हनुमान जी भी धोखा खा सकते हैं। अगर आपने वेश धारण कर करके और आप जिस टाइम पे साधु का वेश बना लेते हैं, आप एक अच्छे आदमी का वेश बना लेते हैं, तो आप देखेंगे ये तीनों देवता धोखा खा खा गए हैं। कैसे? आप देखिए, सबसे पहले हम जानकी माता ने कैसे धोखा खाया, आप यहां से देखिए। रावण ने, रावण एक दु, दुष्ट था और उसकी मंशा जो थी, मन, उसकी मंशा थी sita माता का हरण करना। और अब देखिए उन्होंने वेश धारण किया। जानकी माता शक्ति, पूरी शक्ति है उनके अंदर, जगत माता है वो। तो <clears throat> आप देखिए, जिस वक्त वो साधु का वेश करके आए, सामने वाले व्यक्ति के मन में इतना सा भी छल कपट नहीं रहता। उस वेश की इतनी पावर होती है, उस वेश की इतनी ताकत होती है, नतमस्तक करते हैं हम उस वेश को। और उसी वक्त देखिएगा आप, जैसे ही उन्होंने वेश धारण कर करके आए तो साधु ने कहा भिक्षाम देही। अब यहां पे एक चीज, एक चीज देखने की है, लक्ष्मण जी ने कील रखा था। यहां से एक बात और समझ में आती है, कीलक मतलब कीलना बहुत पहले से कीला जाता है। लक्ष्मण रेखा जिसे कहते हैं, रेखा के द्वारा अदृश्य एक ऐसी शक्तियां, कीलक उसे बोलते हैं, अदृश्य एक ऐसी शक्तियां जो कील देती हैं आपके घर को, आपके मकान को, आपके आसपास के एरिए को, ताकि वहां पर नकारात्मक शक्तियां प्रवेश ना करें। जैसे ही साधु रूपी रावण उस कुटिया में प्रवेश करने लगा, तुरंत ही वो उसमें उस कीलक ने उसे धकेला, दूर धकेला और बहुत मतलब एक भस्म, अग्नि की तरह भस्म कर सकते थे उन्हें। अब साधु महाराज ने सोचा ये कैसे होगा, और साधु का वेश इसलिए करा था क्योंकि और कोई रास्ता भी नहीं था। तो उन्होंने माता sita को अपने ज्ञान से भटकाया और बाहर निकाला, उस कीलक से बाहर निकाला, और कीलक से बाहर निकलते ही माता sita का हरण हुआ। वेश तो साधु का ले लिया, लेकिन कर्म, कर्म शैतान के थे और शैतान के कर्म का फल तो मिलना ही था। तो माता जानकी ने पूरे कुल का विनाश कर दिया, पूरे ही कुल का विनाश। अब यहां से एक ही उसी उसी युग के मैं दोबारा बताता हूं, जब लक्ष्मण जी को शक्ति लगी तो कालनेमी नामक राक्षस रास्ते में ShriRam का जाप करने लगा और राम भगत बन गया। बहुत मतलब पूरा वेश धारण करके राम का भगत बन गया, इतना जबरदस्त भगत बन गया कि वो अच्छे खासे को भी गुमराह सकता था। और जहां राम का नाम हो, यहां से एक बात पता लगती है, जहां राम का नाम हो, प्रभु ShriRam का नाम हो, वहां हनुमान जी को रुकना पड़ता है, रुकना पड़ता है। कितनी इमरजेंसी थी, आप सोच के देखिए, कितनी इमरजेंसी थी, कितनी इमरजेंसी थी लक्ष्मण जी के प्राण बचाने और मुझे जाना है, और वहां पर राम का नाम था। एक बार रुके, भगत बैठिए, आप तो राम भगत हैं, हनुमान जी विराजिए। साधु को पता है तू राम का नाम ले रहा है, लेकिन मनसा क्या थी? मनसा थी राम के काम को बिगाड़ना, लक्ष्मण प्राण में, लक्ष्मण के प्राण निकल जाएं, ऐसी मनसा लेकर के राम का नाम धारण कर रहे थे। अंदर कुछ बाहर कुछ, परिणाम कुछ और आएंगे। यह बात आपको समझनी है। अब आप समझिए, जैसे ही उन्होंने कहा, और उन्होंने यह भी कहा कि आप यहां कुछ दिन विश्राम करें, मैं अपनी मंत्र शक्ति से आपको वहां तक पहुंचवा दूंगा। राम के नाम का भरोसा किया हनुमान जी ने, लेकिन आप सोचिए, स्वयं हनुमान जी लीला देखिए, और जैसे ही वो जल में स्नान करने के लिए गए, तभी वहां पर एक मगरमच्छ, जो कि एक श्राप के कारण से मगरमच्छ बनी हुई थी, वो जैसे हनुमान जी गदा लगती है, वो अपने असली रूप में उनकी मुक्ति हो जाती है। तब वो कहती है कि हे प्रभु, ये राक्षस है, आप यहाँ से जल्दी निकले, नहीं तो आप राम के काज करवो का आतुर में जो बात कही गई है वहाँ से आप विघ्न में आ जाएंगे। तो आप देखिएगा वहाँ पे उसी टाइम उन्होंने कहा ठीक है, और लात मारी, सुरलोक पहुंचा दिया। हनुमान जी की लात जहां जहां लगी है ना, उन राक्षसों को सुरलोक पहुंचा। और अंत समय में कालनेमी ने एक ही बात बोली थी, अगर हनुमान जी ने कालनेमी से एक बात कही कि तू राम के नाम में आकर के ये वेश धारण किया जिसकी वजह से मुक्ति है। बोला देखिए मेरे पास दो रास्ते थे कि मैं या तो राम के नाम से मर जाऊं या रावण मुझे मारेगा। तो बताइए मैं राम के नाम से ही ना मर जाऊं, तो मैंने राम का नाम लिया और राम का नाम लेकर के ही मैंने प्राण छोड़े हैं, तो मैं सुरलोक में चला गया।
तो भक्तों, अब ये तीसरी बात आ जाती है। यहां स्वयं पहले में रावण जानकी माता धोखा खा गई, दूसरे में हनुमान जी स्वयं धोखा खा गए राम का नाम सुन करके, और कालनेमी ने राम हनुमान जी को धोखा दिया। तीसरे में आप देखेंगे यहां पे vishnu नारायण मोहिनी रूप, मोहिनी रूप, मोहिनी रूप लेकर के जैसे ही वो अमृत बांट रहे थे, एक राहु नाम का दैत्य वो देवता बन करके सूर्य और चंद्रमा के बीच में बैठ गया। अब दैत्य है, कैसे कहें, स्वयं मोहिनी स्वरूपी vishnu भगवान उस वेश से धोखा खा गए। या ये कहें कि वो वेश ऐसा रखते हैं जिससे कि हर कोई धोखा खा जाता है। तो मोहिनी vishnu भगवान ने जैसे ही अमृत बांटा तो अमृत राहु के गले तक गया। और यहां आप देखेंगे जैसे चंद्रमा और सूर्य ने vishnu भगवान को इशारा किया कि हे प्रभु, ये राक्षस है। vishnu भगवान ने सुदर्शन लिया और दंड दिया, तुरंत दंड दिया, तुरंत। आप सोचिए तीनों देवता और यहां पर तीन राक्षस जिन्होंने वेश धारण किए साधु के, वेश धारण किए राम भगत बनने के, वेश धारण किए देवता बनने के, और वेश धारण किए, लेकिन तीनों ही उस अपने वेश में एक बार तो कामयाब हुए, लेकिन क्या वो पूरा टिक पाए? नहीं टिक पाए। और फिर उनको दंड मिला, उनका पूरा चिट्ठा बाहर खुल गया। तो जीवन में आपके सामने भी ऐसे लोग आएंगे, लेकिन वो ज़्यादा समय नहीं टिकेंगे, वो थोड़े समय टिकेंगे और थोड़े समय के बाद उनका चिट्ठा खुल जाता है। इस वीडियो को लाइक, SHARE, SUBSCRIBE करें। जय ShriRam.